हर हर महादेव। Kedarnath Dham Yatra Low Budget Plan. अगर आप केदारनाथ धाम जाने की सोच रहे हैं और आप कम से कम बजट में इस यात्रा को करना चाहते हैं तो मेरा आज का वीडियो इसी टॉपिक से जुड़ा है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कम से कम बजट में अब केदारनाथ धाम की यात्रा किस तरह कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। जैसा कि आप सभी को मालूम ही है, 10 मई से चार धाम की यात्रा स्टार्ट हो रही है और केदारनाथ धाम के कपाट 10 मई के बाद खुल जाएंगे। और आप में से बहुत से लोग हैं जो केदारनाथ धाम की यात्रा करना चाहते हैं, लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो कम बजट में अपनी इस यात्रा को करना चाहते हैं, यानी उन्हें ज़्यादा खर्चा इस यात्रा पे नहीं करना है, वो कम से कम बजट में इस यात्रा को करना चाहते हैं। तो देखिए, मैंने एक वीडियो अपलोड कर रखा है जिससे मैंने आपको केदारनाथ सोलो ट्रिप के बारे में बता रखा है और इसे मैंने सारे खर्चे भी दिखा रखे हैं कि मतलब आपका कितना खर्चा इसमें लगने वाला है। लेकिन ये जो मैंने वीडियो बनाया था, ये सारा का सारा वीडियो मैंने ऑनलाइन बुकिंग से जुड़ा बनाया था कि आपको हर बुकिंग अपनी ऑनलाइन करनी होगी। लेकिन अगर आप कम बजट में अपनी यात्रा करना चाहते हैं तो फिर आपको ऑनलाइन बुकिंग नहीं करनी पड़ेगी, आपको फिर ऑफलाइन ही करना होगा। और देखिए, वीडियो में जितने भी मैं आपको रेट बता रहा हूँ, उस रेट बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, ये वीडियो खास उन लोगों के लिए जो हर सिचुएशन में ढल सकते हैं। यानी अगर मान लिया उनको गाड़ी नहीं मिली तो वो खड़े होकर भी जा सकते हैं, अगर कहीं महंगा रूम नहीं मिलता तो सस्ता रूम भी बुक कर सकते हैं। यानी जो ऑफलाइन की बुकिंग है वो आपको सस्ती तो मिल जाएगी, लेकिन थोड़ी बहुत आपको कठिनाई हो सकती है। ऑनलाइन का हमको फ़ायदा ये होता है कि हमको हमारी मर्जी की कंफर्म सीट मिल जाती है, चाहे वो आपकी रूम की बुकिंग हो चाहे वो बस की बुकिंग हो। लेकिन अगर यही चीज़ें अगर हम ऑफलाइन करेंगे तो फिर हमको थोड़ी बहुत दिक्कत आती है, बट कुछ लोग इस दिक्कत को झेल सकते हैं और उनको तो बस सस्ते में अपनी यात्रा करनी है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आप किस तरह कम बजट में अपनी यात्रा कर सकते हैं। हर प्राइस में आपको दिखाने वाला हूँ, उस प्राइस को आप नोट कर लेना। लेकिन उससे पहले मैं आपको यात्रा का पूरा प्लान समझा देता हूँ। आप देश के किसी भी कोने में रहते हो, आपको सबसे पहले हरिद्वार ही आना होगा। लेकिन हरिद्वार आने से पहले आप पहले यात्रा का रजिस्ट्रेशन कर लेना। यात्रा का रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन होता है, उससे जुड़े वीडियो मैं पहले ही अपने चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ। यात्रा का रजिस्ट्रेशन करने के बाद उसकी पीडीएफ फाइल का आप एक प्रिंट आउट निकाल लेना और एक आधार कार्ड अपने पास रख लेना। बस आपको यही इंतजाम करने हैं। बाकी अगर मैं बात करूँ सामान की, तो आपको अपने बैग में गर्म कपड़े रखने हैं और कुछ खाने पीने की चीज़ रखनी है ताकि आप अपनी पैदल केदार केदारनाथ यात्रा कर सकें, क्योंकि अगर आपको सस्ती यात्रा करनी है तो फिर तो आपको पैदल ही चलना पड़ेगा। केदारनाथ धाम में आपको क्या क्या चीज़ें ले जानी चाहिए उससे जुड़ा वीडियो भी मैं अपने चैनल पे दे चुका हूँ। ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो बात करते हैं सीधा हम अपने पहले दिन की, जो कि हमारा हरिद्वार से स्टार्ट होना है। तो देखिए, आपको सबसे पहले हरिद्वार से सोनप्रयाग जाना होता है।
हरिद्वार से सोनप्रयाग की जो बस है आपको हरिद्वार रेलवे स्टेशन के पास ही मिलेगी। मैं आपको इसकी पूरी लोकेशन एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ देखिए, फ़िलहाल मैंने एक थ्री डी व्यू इसका ऑन कर रखा है और यहाँ हरिद्वार का रेलवे स्टेशन है। आप में से बहुत से लोग हैं जो रे, रेल के माध्यम से ही हरिद्वार आते हैं। तो देखिए, जैसे ही आप हरिद्वार से निकलेंगे, मैं आपको वो जगह दिखा रहा हूँ जहाँ से आप अपनी ऑफलाइन की बस बुक कर सकते हैं। ठीक है, आप यहाँ से हरिद्वार से निकले, यानी स्टेशन से बाहर निकले, स्टेशन के ठीक सामने देखिए आपको बस स्टैंड दिखाई देगा। यहाँ देखिए उत्तराखंड परिवहन बस स्टैंड हरिद्वार। तो आपको यहाँ बस स्टैंड में नहीं आना है, आपको बस रोड पार कर लेनी है। मैं आपको रोड पार करके दिखा देता हूँ और आपको इसके दूसरे वाले गेट पे जाना है। ये इसका पहला गेट है बस स्टैंड का, जहाँ से बस जाती है, और ये बस स्टैंड का दूसरा गेट है। ठीक है, यहाँ से बस बाहर आती है। जैसा कि आप देख रहे हैं बस बाहर आ रही है, तो आपको इस दूसरे वाले गेट से भी आगे जाना है। आप देखते रहना जो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। फिलहाल इसको यहाँ से मैं यहाँ देखिए, ये देखिए, ये आपको जो ऑफिस दिखाई दे रहा है, ये ऑफिस है जहाँ पे आपको ऑफलाइन बस की बुकिंग मिलेगी, जो कि है केदारनाथ धाम के लिए। आप यहाँ के बस की बुकिंग करेंगे और ठीक इसके सामने यहाँ देखिए सारी की सारी बसें खड़ी होती है, यहीं से आपको बस मिलती है और यहीं से आप जाते हैं। तो बात आती है कि आखिर आप यहाँ पे आके बुकिंग कैसे करेंगे। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, ये लोग ऑनलाइन बुकिंग नहीं लेते। आपको एक दिन पहले यहाँ जब आप स्टेशन से उतरे, ठीक आप यहाँ आ जाइए, यहाँ के अपनी बुकिंग कर लीजिए। जितनी भी सोनप्रयाग के लिए बसें चलती है, हरिद्वार से सोनप्रयाग की जितनी भी बसें चलती है, मॉर्निंग में चलती है, पाँच बजे बस निकल जाती है, फिर आठ बजे भी होती है, सात बजे भी होती है, लास्ट नौ बजे होती है, उसके बाद कोई बस नहीं होती है। और जो यहाँ ऑफलाइन का प्राइस है साढ़े छः सौ के आसपास का प्राइस है। अगर मानिए आगे आपको केबिन की सीट मिलेगी तो थोड़ा सस्ता भी पड़ सकता है, वहाँ आपको साढ़े पाँच सौ तक का भी पड़ सकता है अगर केबिन वाली सीट मिल गई। लेकिन अगर सीट खाली होगी तो आपको लगभग साढ़े छः सौ के आसपास, चाहे वो पीछे की सीट हो चाहे मिडिल कोई भी सीट हो, आपको साढ़े छः सौ का टिकट यहाँ से बहुत आराम से मिल जाएगा ऑफलाइन का। मैं आपको फिर बताना चाहूँगा, इसकी बुकिंग ऑनलाइन नहीं होती, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं जो मेरा वीडियो देखते हैं, बोलते हैं सर आपने तो उसमें बता रखा है साढ़े छः सौ, अब आप उसकी बुकिंग कर दीजिए। तो मैं आपको बताना चाहूँगा उसकी बुकिंग ऑनलाइन नहीं होती, यहाँ यहाँ पे आ, आके ही आपको बुकिंग करनी पड़ेगी और जो भी सिचुएशन होगी, जो सी भी सीट होगी, फिर वो आपको लेना पड़ेगा। बस ऑफलाइन बुकिंग का थोड़ा यही नुकसान है कि हम अपनी पसंद की सीट नहीं ले सकते। तो देखिए साढ़े छः सौ रुपये आपका हरिद्वार टू सोनप्रयाग हो गया। लोकेशन मैंने आपको दिखा दी है। आप एक नाइट होल्ड अपना हरिद्वार करिए और सुबह अपना हरिद्वार से सोनप्रयाग के लिए निकल जाइए। बीच में बस आपका एक आध घंटे के लिए रुकती है और लगभग तीन बजे के आसपास वो आपको सोनप्रयाग पहुंचा देगी। सोनप्रयाग जब आप पहुंच जाएंगे तो वो वहाँ फिर आपको डोमेट्री लेना होगा। अगर आप रूम लेंगे, रूम तो आपको बहुत महंगे मिलेंगे, लेकिन अगर आप डोमेट्री ले लेते हैं चाहे वो सोनप्रयाग हो चाहे वो गौरीकुंड हो, आपको तीन सौ रुपये में बहुत आराम से डोमेट्री मिल जाएगा। मैं 2022 में जब गया था तो मैंने सोनप्रयाग में ही तीन सौ रुपये में डोमेट्री लिया था। हालांकि वहाँ बहुत भयंकर भीड़ थी, होटलों के रेट हाई फाई थे, कुछ डोमेट्री पाँच सौ की थी, कुछ आठ सौ की थी, लेकिन मुझे बहुत आराम से तीन सौ में डोमेट्री मिल गई थी। तो तीन सौ रुपये आपका सोनप्रयाग हो गया डोमेट्री का, जो कि आपको एक नाइट होल्ड करना है वहाँ पर। उसके बाद फिर आप अगले दिन सोनप्रयाग से गौरीकुंड जाएंगे या फिर आप पहले ही दिन सोनप्रयाग से गौरीकुंड जा सकते हो। गौरीकुंड में भी आपको तीन सौ रुपये में डोमेट्री बहुत आराम से मिल जाएगा। दूसरे दिन आप फिर गौरीकुंड से केदारनाथ धाम जाएंगे, पैदल यात्रा करेंगे। पैदल यात्रा करने में लगभग आपको आठ से नौ घंटा लगेगा। पैदल यात्रा से जुड़े वीडियो मैं पहले ही अपने चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ, जिसमें मैंने आपको कुछ टिप्स बता रखी है कि आपको पैदल यात्रा के दौरान क्या क्या चीज़ें अपने साथ जानी चाहिए और किस तरह आपको अपनी यात्रा को करना चाहिए ताकि आप थके नहीं, बहुत आराम से अपनी यात्रा कर सकें। दूसरे दिन आप केदारनाथ धाम पहुँचेंगे, वहाँ आपको टेंट में ही रुकना पड़ेगा। टेंट का प्राइस है पाँच सौ रुपये। काफ़ी सारे लोग हैं अब वहाँ टेंट लगाने लगे हैं, ये नहीं कि आपको जी एम वी एन के अंदर ही मिलेगा, आपको और भी बहुत प्राइवेट लोग वहाँ मिल जाएंगे जिन्होंने अपने टेंट अलग अलग जगह लगा रखे हैं। अब भीड़ इतनी ज़्यादा हो गई है तो वहाँ जो रहने की सुविधा है उस पर भी वहाँ इम्प्रूवमेंट हुआ है, तो आपको वहाँ रहने की किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं आने वाली। पाँच सौ रुपये में आपको वहाँ आराम से रुकने की जगह मिल जाएगी। तो दूसरे दिन आपका स्टे हो गया केदारनाथ धाम। अब तीसरे दिन आप केदारनाथ धाम से नीचे उतरेंगे और फिर आपको सोनप्रयाग आके ही स्टे करना होगा और सोनप्रयाग में आपको डोमेट्री लेना होगा जो कि आपको तीन सौ रुपये मिल जाएगा। जाते हुए भी आपको तीन सौ रुपये, आते हुए भी आपको तीन सौ रुपये और केदारनाथ धाम में आपका पाँच सौ रुपये। उसके बाद चौथे दिन आप सोनप्रयाग से आगे पड़ता है सीतापुर। आपको सुबह जल्दी वहाँ लगभग साढ़े चार बजे के आसपास जाना होगा, सारी बसें वहीं लगती है। सीतापुर जाके आपको वहाँ पे हैंड टू हैंड बुकिंग करना है। वहाँ पे भी आपको लगभग साढ़े छः सौ का टिकट बहुत आराम से मिल जाएगा, छः सौ साढ़े छः सौ। अगर आप ऋषिकेश उतरेंगे तो साढ़े पाँच सौ का टिकट मिलेगा, लेकिन आप सीधा हरिद्वार ही आइए तो आपको छः सौ साढ़े छः सौ का टिकट बहुत आराम से मिल जाएगा। मैं फिर भी साढ़े छः सौ रुपये मान के चल रहा हूँ। तो जितने भी देखिए मैंने आपको कॉस्ट बताई है, मैंने हरिद्वार टू सोनप्रयाग आपको साढ़े छः सौ बताया और सोनप्रयाग से हरिद्वार मैंने आपको साढ़े छः सौ बताया, यानी तेरह सौ रुपये आपके टिकट के हो गए और तीन सौ रुपये आपका सोनप्रयाग वन डे का होगा। और जब आप वापसी तीसरे दिन आएंगे तब भी आपका सोनप्रयाग स्टे होगा तीन सौ रुपये, यानी छः सौ रुपये आपके सोनप्रयाग के हो गए और पाँच सौ रुपये आपके केदारनाथ धाम के हो गए। तो टोटल आपका चौबीस सौ रुपये पड़ रहा है ये। और रही खाने पीने की बात, तो खाने पीने में आपको सामान तो देखिए अपने साथ भी लेके जाएंगे, बाकी जितना भी आप खाएंगे उसके हिसाब से वहाँ चार्ज लगने वाला है।
अगर मैं बात करूँ थाली की तो कोई सौ रुपये भी थाली दे देता है, कोई डेढ़ सौ भी देता है, कोई दो सौ भी देता है, अलग अलग प्राइस है थाली का। तो मोटा मोटा मान के चलिए आपका तीन हज़ार रुपये में बहुत फर्स्ट क्लास यात्रा हो जाएगी। तीन हज़ार रुपये में ज़्यादा ही बता रहा हूँ कि खाना पीना आपका इतना खर्चा नहीं होगा, बहुत ही कम में आपका खाने पीने का इंतजाम हो जाएगा। और रही केदारनाथ धाम की बात तो देखिए वहाँ तो भंडारे भी चलते हैं, तो कुछ लोग ऐसे हैं जो भंडारे में खाना पसंद करते हैं तो भंडारे में खा सकते हैं, उनका खाने पीने का भी खर्चा बच जाएगा। तो ढाई हज़ार में आपकी यात्रा फर्स्ट क्लास हो जाएगी। ये यात्रा केवल उन्हीं लोगों के लिए है जो सिचुएशन में ढल सकते हैं, जो टेंशन ले सकते हैं। लेकिन जिनको टेंशन नहीं लेना, जिनको फ्री माइंड होकर यात्रा करनी, वो तो फिर अपनी ऑनलाइन बुकिंग करिए। ऑनलाइन बुकिंग किस तरह की जाती है उससे जुड़े वीडियो ऑलरेडी मैं पहले ही अपने चैनल पे दे चुका हूँ। आप चाहें तो मेरे इस लेटेस्ट वीडियो को भी देख सकते हैं जिसे मैंने सोलो ट्रिप की पूरी जानकारी दे रखी है। तो मुझे उम्मीद है मेरा आज का वीडियो उन सभी लोगों के लिए बहुत यूजफुल साबित हुआ होगा जो ऑफलाइन आके ही अपनी बुकिंग करना चाहते हैं और कम से कम प्राइस में यानी कम से कम बजट में अपनी केदारनाथ धाम की यात्रा करना चाहते हैं। अगर आपको केदारनाथ धाम की यात्रा से जुड़ी किसी और तरह की कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझे इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी सपोर्ट करूंगा इस केदारनाथ यात्रा से जुड़ी हर तरह की जानकारी देने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। हर हर महादेव।